नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चॅनेल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। हर गर्भवती माता चाहती है उसका शिशु तेजस्वी हो, सुंदर हो, सुदृढ़ हो, शरीर और मन से तंदुरुस्त हो। गर्भावस्था में सुंदर, तेजस्वी, सुदृढ़ शिशु के लिए माता को अपने आहार, विहार और विचार, इन तीन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आज इस वीडियो में हम आहार के विषय में कुछ इम्पॉर्टेंट बातें जानेंगे, जिसे आप आपके pregnancy के ड्यूरेशन में फॉलो करेगी तो आपका शिशु शरीर और मन दोनों दृष्टि से सुदृढ़ होने में मदद होगी। चलिए जानते हैं आपका आहार पूरे 9 महीने तक कैसा होना चाहिए, वह कौन सी बातें हैं आहार लेते समय जिस पर आपको विशेष ध्यान देना है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, कैसे खाना है, इन सभी बातों को अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो यह वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। इस वीडियो के अंत में मैंने कुछ खास टिप्स बताई हुई है जिससे आप आपके जीवन में रोज़ इम्प्लीमेंट कर सकेगी। अभी आप पहली बार इस चैनल पे आए हो तो आपको इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करना है। और अभी तक आपने संजीवन गर्भ संस्कार ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो वहाँ आपको डाउनलोड करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार ऑनलाइन वर्कशॉप के लिए संजीवन गर्भ संस्कार ऐप।
संजीवन गर्भ संस्कार यह चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें।
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपका आहार शुद्ध और पोषक तत्वों से पूर्ण हो। आपका आहार protein, fats, vitamins, carbohydrates, mineral, micronutrients इन सभी बातों से भरपूर हो, जिसे हम बैलेंस डाइट कहते हैं। ऐसा उत्तम आहार आपका हो। यदि आप पोषक आहार लेती है, पानी अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा पीती है, तो आपकी pregnancy में और डिलीवरी में इतना ही नहीं तो फीडिंग के समय भी आपको परेशानी नहीं होगी। गर्भावस्था में आपको कम से कम 2500 कैलोरी पर डे इतनी इंटेक आवश्यक होती है। इसीलिए आपके आहार में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स और सभी पोषक तत्व आपको ज़रूर लेने हैं। कार्बोहाइड्रेट यह ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है, जिससे आपके बेबी का विकास होने में मदद होती है। आपके आहार में कार्बोहाइड्रेट युक्त पदार्थ जैसे केला, ब्राउन राइस, राजमा, दूध, मक्का, गेहूं, शकरकंद, इन सभी को शामिल आपको करना है। इसी तरह प्रोटीन युक्त आहार भी आपको लेना है।
प्रोटीन युक्त आहार लेने से प्रोटीन में मौजूद अमीनो एसिड बेबी के शरीर की सेल्स को बनाने में मदद करता है। गर्भावस्था में 40 से 80 ग्राम प्रोटीन हर दिन आपको लेना चाहिए। इसीलिए अंडा, दूध, दही, दूध से बनी चीज़ें जैसे पनीर तथा हरी सब्जियां, अंकुरित दालें, सलाद, इन सब का सेवन आपको ज़रूर करना है। बेबी के ग्रोथ के लिए कैल्शियम, आयरन, विटामिन सभी महत्वपूर्ण होते हैं। इसीलिए गर्भवती महिलाओं को pregnancy में पूरे 9 महीने के दौरान हरी सब्जियां, दूध, छाछ, दही, घी, इन सभी का सेवन करना चाहिए। घी का इस्तेमाल आप पूरी गर्भावस्था के दौरान कर सकती है। घी कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, इस पे मैंने मेरा सेपरेट वीडियो इसी चैनल पे ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है, वह भी आप ज़रूर देख सकती है। यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप फिश, चिकन इसका भी सेवन कर सकती है। फिश में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो बच्चा और माँ दोनों के लिए बेहतर होता है। इसी तरह pregnancy के दौरान फलों का सेवन भी रोज़ाना करना चाहिए। फलों में मौजूद फाइबर्स और विटामिन्स शिशु को स्वस्थ बनाते हैं। फलों में आपको सीजनल फ्रूट खाने हैं, पपई का सेवन आपको नहीं करना है। बाकी फल आप खा सकती है। बनाना, अनार, एप्पल, संतरा, अमरूद, सीताफल, मौसम्बी, वाटरमेलन, इन सभी फलों को आप खा सकती है। साथ ही साथ आप ड्राई फ्रूट भी ले सकती है। गर्भावस्था में ड्राई फ्रूट खाना सुरक्षित होता है। इस पर भी मेरा एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, जो आप संजीवन गर्भ संस्कार इसी चैनल पे देख सकती है। पूरी गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर को आपको हाइड्रेटेड रखना है। इसके लिए तरल पदार्थों का भी सेवन आपको ज़रूर करना है। इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए तथा फलों का जूस, नारियल पानी, सूप आदि का सेवन भी नित्य रूप से करती रहिए। खाने के समय कुछ बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। ध्यान रहे, आप जो भी खाती है उसे लिमिट में खाए। आपको खाना समय पे खाना है। बाहर की बनी चीज़ें, street food, junk food like pizza, burger, इनको नहीं खाना है। घर का बना सात्विक भोजन आपको करना है। कोल्ड ड्रिंक्स और सॉफ्ट ड्रिंक्स अवॉइड करने हैं। अब कुछ खास टिप्स। यदि आपकी पहली तिमाही चल रही है तो आपको जो भाता है वो आपको खाना है। पहली तिमाही में आप यदि मक्खन का सेवन मिश्री के साथ करती है तो बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। यदि आपकी दूसरी तिमाही चल रही है तो कैल्शियम और मैग्नीशियम युक्त आहार आपको भरपूर लेना है, जिसमें बेबी की हड्डियां और दांत मजबूत होने में मदद मिलेगी। इसके लिए खाने में हरी मटर, भिंडी, ब्रोकोली, पत्ता गोभी, पालक तथा कद्दू के बीज, सूरजमुखी के बीज, अलसी के बीज आप ज़रूर खाइए।
यदि आपकी तीसरी तिमाही चल रही है तो विटामिन सी युक्त आहार भरपूर आपको लेना है तथा शरीर को हाइड्रेटेड रखना है ताकि आपकी डिलीवरी नॉर्मल हो। इसके लिए खाने में खट्टे फल जैसे संतरा, कीवी, स्ट्रॉबेरी, मौसम्बी, इसका सेवन आपको अधिक करना है तथा अंजीर, राजमा, सूखा आलू बुखारा, शकरकंद आप जरूर खाइए। अब लास्ट दो महत्वपूर्ण टिप्स। आप मुखवास के लिए सौंफ एक भाग, अजवाइन एक भाग, एक भाग खसखस और एक भाग सफ़ेद तिल्ली, इन सभी को अच्छे से भून लीजिए। इनके साथ सूखा खोबरा, आंवला पाउडर, अलसी के बीज, हरड़ पाउडर, धनिया दाल, ज्येष्ठमध पाउडर, लौंग और इलायची, इनको डालकर इन सभी को अच्छे से मिलाकर दरदरा पीस लेना है और उस पाउडर को आपको सुबह और शाम खाना खाने के बाद एक से दो चम्मच अच्छे से चबा चबा के खाना है, जिससे खाना हजम होने में मदद मिलेगी। यह थी सारी बातें आहार के बारे में, जिससे आप फॉलो कीजिए पूरे नौ महीने तक और बनाइए आपके शिशु को शरीर से हेल्दी। अभी लास्ट और इम्पॉर्टेंट टिप, आप गर्भ संस्कार से आपके शिशु को मेंटली भी हेल्दी बना सकती है। इसके लिए आपको करना है ज्वाइन संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, जिसमें आप बेबी को शरीर और मन से कैसे हेल्दी बनाना है इसमें अच्छे से सीखेगी, उसे इम्प्लीमेंट करेंगी और आप पाएंगी आपका शिशु आपकी इच्छा से सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और एंजॉय कीजिए pregnancy का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।